Hello students, class 9th mathematics chapter surface area volumes कर रहे हैं, right. Surface area of right circular cylinder के हम लोग क्वेश्चंस कर रहे थे, राइट। सेकंड एक्सरसाइज में से तो एक्सरसाइज निकाल लें NCERT book की, ओके। मैंने बुक निकाल ली यहाँ पर। एक्सरसाइज है 13.2, इसका आज हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर 9। निकाल लिया हुआ क्वेश्चन नंबर 9, रीड करता हूं मैं। Find first part and second part. First part दे रखा है the lateral और curved surface area of a close cylindrical petrol storage tank that is 4.2 metre in diameter and 4.5 metre high. ठीक है, एक सिंपल सी बात कह रखी है कि यहां पर पेट्रोल को स्टोर करने के लिए एक टैंक बनाया है। <clears throat> ठीक है, वो टैंक का शेप कैसा है? सिलेंड्रिकल शेप है, राइट सर्कुलर सिलेंडर है। ओके फाइन, तो ये हमने बनाया है और इसका जो डायामीटर है वो है 4.2 मीटर। अगर इसका डायमीटर 4.2 मीटर होगा तो रेडियस कितना हो जाएगा? डायमीटर का हाफ, दैट इज 2.1 मीटर। तो हम बोल सकते हैं कि यहां पर जो सिलेंडर है इसका जो ये रेडियस है, ठीक है, जो ऊपर वाला होगा वही नीचे वाला होगा, तो रेडियस कितना है यहां पर 2.1 मीटर्स। फिर दे रखिए इसकी ये हाइट, ठीक है, हाइट हमें यहां पर क्वेश्चन में कितना दे रखा है? 4.5 मीटर्स। हमसे बोला गया है कर्व्ड या फिर लेटरल सरफेस एरिया निकालें, कर्व्ड या फिर लेटरल सरफेस एरिया। ठीक है, तो यहां पर जो कर्व्ड सरफेस एरिया या फिर लेटरल सरफेस एरिया क्या है, फॉर्मूले से निकाल लेते हैं। फॉर्मूला है 2 पाई आर एच। 2 पाई की वैल्यू 22/7, रेडियस 2.1, हाइट 4.5, कैलकुलेट कर लिया है तो 59.40 मीटर स्क्वायर। ये आया curved surface area. Video pause करके आप कैलकुलेशन खुद करिएगा, ठीक है, राइट। तो फिलहाल लेटरल सरफेस एरिया आ गया 15.40 मीटर स्क्वायर, फर्स्ट पार्ट कंप्लीट, यही पूछा गया है, राइट। सेकेंड पार्ट पे आते हैं। तो सेकेंड पार्ट में क्या बोल रहा है देखो, <clears throat> सेकेंड पार्ट में बोल रहा है how much steel was actually used if one twelfth of the steel actually used was wasted in making the tank, right? देखो है ना, सबसे पहले हमें ये देखना है हम यहाँ पर आ, क्या यूज कर रहे हैं, स्टील यूज कर रहे हैं, ठीक है, राइट। स्टील का हम लोगों ने शीट लिया और उस शीट से हमें क्या बनाना है, ये टैंक बनाना है। बात में आ गई, ठीक है, राइट। तो स्टील से अगर आप टैंक बना रहे हो, स्टील का आपने शीट लिया, ठीक है, आप पेपर से भी बना सकते हो ना सिलेंड्रिकल टैंक, है ना, एक मॉडल तो बना ही सकते हैं। तो हमने पेपर नहीं, हमने स्टील का लिया, शीट लिया, और उस स्टील के शीट से हमने क्या बनाया, टैंक। कैसे बनाएँगे, एक शीट लेके ऐसे गोल लगा देंगे, कर्व सरफेस एरिया, फिर ऊपर से भी कवर करना पड़ेगा, नीचे से भी, क्योंकि हमें इसमें पेट्रोल भरना है, ठीक है, तो नीचे से बंद करना पड़ेगा तो ही तो भरेंगे, वरना ऊपर से डालते जाओगे नीचे से जाता जाएगा वो, है ना। स्टोरेज टैंक है, हमें पेट्रोल स्टोर करना है, तो नीचे भी हमें स्टील लगा के बंद करना पड़ेगा और ऊपर भी बंद करना पड़ेगा, वरना सारा पेट्रोल इवेपोरेट हो जाएगा, ठीक है, राइट, पूरा खत्म हो जाएगा। ओके, तो इस तरह से टैंक बनाना है। तो जो स्टील शीट है कहां कहां यूज होगी, कर्व सरफेस एरिया में, इसके अलावा बेस और टॉप। मतलब स्टील कहां कहां यूज होगा, कर्व सरफेस एरिया, नीचे बेस, ऊपर वाले बेस पे। मतलब एक तरीके से अगर हमें ये निकालना है कि इसको बनाने में कितना स्टील यूज हुआ है, तो हमें क्या निकालना पड़ेगा, हमें निकालना पड़ेगा टोटल सरफेस एरिया। समझ गए ना, टोटल सरफेस एरिया में क्या आ जाता है, curved surface area and the area of two bases. तो देखो कर्व्ड सरफेस एरिया तो हमने निकाल लिया, कर्व्ड मतलब लेटरल सरफेस एरिया। अब हमें क्या निकालना है, एरिया ऑफ बेस। तो एरिया ऑफ बेस क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर, क्योंकि सर्कुलर है। पर ऐसे कितने बेसेस हैं, टू बेसेस हैं, है ना। वैल्यू से रख दोगे पाई आर स्क्वायर, आर की जगह रख दिया 2.1। तो ऐसे टू बेसेस है, तो इसलिए मैंने इसको टू से मल्टीप्लाई कर दिया, जितना इसका आएगा उतना ही इसका आएगा। टू से मल्टीप्लाई कर दिया, सॉल्व कर लिया, तो कितना आ गया 27.72। ये हो गया एरिया ऑफ टू बेसेस, इसका और इसका दोनों का मिलाकर है 27.72 मीटर स्क्वायर। ठीक है, अब हमें निकालना है टोटल सरफेस एरिया। क्यों निकालना है मैंने समझाया, क्योंकि स्टील कहां कहां यूज होगा, कर्व सरफेस एरिया ऊपर और नीचे, तो सारा एरिया मिलाकर क्या कहलाता है, टोटल सरफेस एरिया। तो टोटल सरफेस एरिया क्या होगा, Curved surface area plus area of two bases. Curved surface area ऊपर वाला नीचे वाला। अगर आप इस तरह से पूरा एरिया लेते हो तो हम उसको बोलते हैं total surface area. Curved surface area हम निकाल चुके हैं, कितना है 59.40। एरिया ऑफ टू बेसेस कितना है 27.72। तो टोटल सरफेस एरिया हो गया 87.12 मीटर स्क्वायर। मतलब इतना स्टील यूज हो गया है इसको बनाने में, ठीक है, फाइन। तो देखो हमसे क्वेश्चन में क्या बोल रहे हैं, how much steel was actually used if one twelfth of the steel used was wasted in making the tank, ठीक है। <clears throat> तब आप देखो हमसे क्या बोल रहे हैं, इतना स्टील यूज्ड हुआ है इसको बनाने में, पर आप देखो क्या हम जितना स्टील शीट लेके आए थे क्या वो पूरा का पूरा इसमें यूज हो गया? नहीं, बात नहीं है। जैसे मुझे शर्ट बनानी है, ठीक है, शर्ट मुझे टेलर से, ठीक है, राइट, स्टिच करवाना है, तो मैंने शर्ट का कपड़ा लिया, टेलर को जाकर दिया, तो टेलर ने शर्ट बनाया, पर क्या मैंने जितना क्लोथ उसको दिया था, जितना कपड़ा दिया था, क्या वो पूरा कपड़ा यूज हो गया इसमें? आंसर इज नो। बहुत सारी चीजें, बहुत सारा कपड़ा क्या हो गया उसमें वेस्ट हो गया, ठीक है, राइट, फाइन। जब उन्होंने स्लीव्स बनाई, ठीक है, तो उसमें से कुछ एरिया वेस्ट हो गया, समझ रहे हैं क्या मेरी बात? कॉलर बनाया तो बाकी का पता चला वेस्ट हो गया, यू आर गेटिंग इट, ठीक है। तो क्या होता है, जितना मटेरियल हम लाते हैं, ठीक है, राइट, वो पूरा का पूरा यूज हो जाए ऐसा जरूरी नहीं है। तो हम जितना स्टील की शीट लेके आए थे यहां पर, पूरा का पूरा यूज नहीं हुआ इसमें, कुछ क्या हो गया, वेस्ट भी हो गया, राइट, बस में आ गई। तो क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, कितना स्टील इसमें यूज हुआ ये नहीं पूछ रहा, आपसे ये पूछ रहा है क्वेश्चन में कि एक्चुअली कितना स्टील लेके आए थे आप, स्टील की, स्टील का जो शीट है ना, ठीक है, राइट, ये कितना लेके आए थे, राइट, बस में आ गई, ओके। और बोल रहा है कि इसका वन ट्वेल्थ क्या हो गया, वेस्ट हो गया। जितना भी आप शीट लेके आए थे उसका वन ट्वेल्थ क्या हो गया, कटिंग में, ठीक है, फाइन, मोल्ड करते वक्त उसमें वेस्ट हो गया, और वेस्ट होने के बाद, ठीक है, राइट, ये इस तरह से बना है। मतलब जितना आप स्टील शीट लेके आए थे पूरा का पूरा यूज नहीं हुआ है, है ना, कुछ एजेस कट गए होंगे तो वेस्टेज हुआ है। वेस्टेज कितना हुआ है, वन बाय ट्वेल्थ, जितना आप खरीद के लाए थे उसका वन बाय ट्वेल्थ। अब कितना खरीद के लाए थे हमें नहीं पता, तो हमने मान यहाँ पे ले लिया let हम स्टेटमेंट वही ले लेते हैं जो बुक में दे रखा है। बुक में क्या बोल रहा है? <clears throat> How much steel was actually used if one twelfth of the steel actually used was wasted in making the tank. तो let the steel actually used equals to x metre square. हमें पता ही नहीं कितना है, हम तो मार्केट से कितना लेके आ गए, सपोज ये, ये पूरी शीट लेके आए थे, इस पूरी शीट से हमने क्या किया, यहां पर बनाया। समझ गए मेरी बात? इसमें से आप समझ रहे हैं ना कैसे, मैं इसको एक बार रब करके आपको थोड़ा और समझाने की कोशिश करता हूं। जैसे हमने क्या किया, मार्केट से हम लोगों ने ये शीट खरीदा और इससे हमें क्या करना है, टैंक बनाना है। तो मैंने इसमें से इतना पोर्शन काट लिया, इतना पोर्शन काट के क्या बना दिया, इसका कर्व्ड SURFACE AREA। ठीक है, ये कर्व्ड SURFACE AREA में यूज हो गया। ठीक है, थोड़ा और लंबा ले लूं इतना। ठीक है, फिर उसके बाद ये पोर्शन काटा और इसके टॉप पे लगा दिया, ये पोर्शन काटा और उसके बॉटम पे लगा दिया। ठीक है, तो ये हम स्टील शीट परचेस करके लाए थे, इसमें से कर्व्ड SURFACE AREA में इतना यूज हो गया, ये यूज हो गया टॉप के लिए, ये यूज हो गया बॉटम के लिए, दोनों कॉन्ग्रुएंट सर्कल्स, समझ गए। अब जो बाकी बचा हुआ है, ठीक है, ये क्या हो गया, वेस्ट हो गया, देखो है ना, इसमें से हमने काट के निकाल दिया और ये क्या हो गया, वेस्ट। समझ रहे हैं? तो ये जो शीट परचेस करके लाए, पूरी शीट, ये कितना है, एक्स मीटर स्क्वायर, और इसमें से कितना वेस्ट हो गया, ये मैंने जो शेड किया है ये वेस्ट हो गया, और ये कितना था, जितना खरीद के लाए उसका वन ट्वेल्थ, राइट। क्वेश्चन पढ़ता हूं, देखो क्या बोल रहे हैं, right, one twelfth of the steel actually used was wasted in the making the tank. ठीक है, तो इधर लिख देते हैं steel wasted in making tank equals to x upon 12 metre square. ठीक है, राइट। तो इसका वन ट्वेल्थ मतलब एक्स अपॉन ट्वेल्व, इतना क्या हो गया, वेस्ट हो गया। ठीक है, पास में आ गई, फाइन। तो इधर लिख दें हम लोग फिर, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, राइट। क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं क्या, x minus x upon twelve equals to eighty seven point one two, unit नहीं लगा रहा, क्या ऐसा लिख सकते हैं क्या? सोचें, लिख सकते हैं। जैसे x मीटर स्क्वायर, ये तो मैं शीट लेके आया, इसमें से ये वेस्ट हो गया, कौन सा? शेडेड पोर्शन, तो वेस्ट वाला एरिया कितना है? एक्स अपॉन ट्वेल्व। तो अगर मैं पूरे में से ये वेस्ट वाला माइनस कर दूं तो जितना यूज हुआ है वो आ जाएगा, और जितना यूज हुआ है, राइट, वो कितना है? एटी सेवन वन पॉइंट, देखो है ना, कर्व सरफेस एरिया, इसका एरिया कितना था? 59.4, और इन दोनों का मिलाकर कितना था? 27.72। समझ रहे मेरी बात? ये जो शीट है, ये शीट कितना है? एक्स है, इसमें से कितना वेस्ट हो गया? ये शेडेड पोर्शन वेस्ट हो गया, माइनस एक्स अपॉन ट्वेल्व, तो कितना बचेगा? ये वाला नॉन शेडेड, और नॉन शेडेड का एरिया कितना है? 87.12। बस में आ गई। अब यहां से x की वैल्यू निकाल लो, ठीक है। क्वेश्चन में यही तो पूछा है आपसे, क्वेश्चन में यह पूछा है कि एक्चुअल स्टील कितना यूज हुआ है, मतलब आप मार्केट से कितना खरीद के लेके आए थे, ठीक है। तो ये कैलकुलेशन मैं नहीं करूंगा, आप करेंगे, ठीक है। तो पॉज करके लिखें, फिर आगे चलेंगे। <clears throat> चलिए, आपने लिख लिया होगा, मैं इसको रब कर देता हूं, ओके। और नेक्स्ट एग्जाम्पल भी डिस्कस कर लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन मतलब एक्सरसाइज का, ठीक है। I hope ये वाली बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। कैलकुलेशन इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, अगर क्वेश्चन समझ में आ गया हो तो, राइट। चलिए जी, मैं इसको रब कर देता हूँ पूरा, तब तक आप नेक्स्ट क्वेश्चन भी पढ़ लें, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, ओके। रब कर देते हैं इसको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहां पर question number 10। In figure 13.12 you see the frame of a lamp shade, ठीक है। हमें कुछ है इस, इस तरह का फ्रेम मिल रहा है, देखो ये, ये लैम्प शेड है, ठीक है, ये लैम्प शेड है। लैम्प शेड समझ गए ना आप? लैम्प शेड क्या होता है? जो लैम्प होता है हमारा, हमारा दिया होता है, आपने देखा होगा, ठीक है, राइट, फाइन। उसके ऊपर हम कांच का लगा देते हैं इस तरीके से, ताकि हमें दिखता भी रहे और वो हवा से बुझता भी नहीं है, ठीक है, लैम्प शेड। और ये लैम्प शेड इस शेप का है, तो शेप तो समझ ही गए होंगे आप। शेप कौन सा है यहाँ पर? राइट सर्कुलर सिलेंडर, ठीक है। चलिए, in figure 13.12 you see the frame of a lamp shade. It is to be covered with decorative cloth. The frame has a base diameter of 20 centimeter. ठीक है, यहां पर जो फ्रेम दे रखा है इसका डायमीटर 27, 20 सेंटीमीटर है, पर हमें तो क्या चाहिए होता है? रेडियस। तो रेडियस क्या होता है? डायमीटर का हाफ, दैट इज 10 सेंटीमीटर। आगे पढ़ते हैं, नेक्स्ट है and the height is 30 centimetre. Height, ठीक है, हमें हाइट कितना दे रखा है? 30 सेंटीमीटर। ओके, आगे चलते हैं। A margin of 2.5 centimeter is to be given for folding it over the top and the bottom of the frame. आप समझ गए हमें क्या करना है? ये जो लैम्प शेड है इसको डेकोरेटिव क्लोथ से कवर करना है, ठीक है, और कवर करने के लिए ऊपर और नीचे मार्जिन छोड़ना है। समझ रहे हैं क्या? जैसे ये क्लोथ है, ठीक है, ठीक है, हमने क्लोथ लिया और क्लोथ थोड़ा सा बड़ा लिया, समझ रहे हैं? लैम्प तो हमारा यहीं तक है, ठीक है, लैम्प तो हमारा यहीं तक है, इतना ही पोर्शन है लैम्प का। ये क्लोथ है, आप देख रहे हैं, इसको मैं डॉटेड लाइन से बता देता हूं, ठीक है। लैंप हमारा यहीं तक है, बस इतना ही लैंप, ये हमारा लैंप है, समझ रहे हैं? ये वाला पोर्शन, ये लैंप है। हमने क्या किया, जो क्लोथ है वो थोड़ा बड़ा लिया ऊपर और नीचे, इतना इतना मार्जिन रखा। ये मार्जिन कितना दे रखा है हमें? मार्जिन दे रखा है 2.5 सेंटीमीटर, 2.5 सेंटीमीटर, 2.5 सेंटीमीटर ऊपर और 2.5 सेंटीमीटर नीचे। क्यों? ताकि हम इसको ऐसे अंदर डाल देंगे, समझ गए ना? इसके ऊपर ऐसे चिपका नहीं रहे, हम ऊपर से डाल देंगे मार्जिन। तो ये मार्जिन जो है अंदर फोल्ड कर देंगे जिससे कपड़ा निकलेगा नहीं। आप समझ गए ना? इसे हम बुक्स में फोल्ड करते हैं। जब बुक्स में आप ऊपर से बुक्स को या कॉपीज को कवर करते हो तो क्या करते हो, जो कवर होता है वो कॉपी से बड़ा लेते हैं, फिर हम उसको अंदर की तरफ फोल्ड कर देते हैं। तो यहाँ पर भी हमने कपड़ा लिया, जो एक्चुअल सिलेंडर है उससे ज़्यादा का लिया, ठीक है। फिर हम इसको अंदर फोल्ड कर देंगे, इसको नीचे से फोल्ड कर देंगे। समझ रहे हैं, इमेजिन कर पा रहे हैं ना, ठीक है। तो इस तरह से हमें क्लोथ से इस लैम्प शेड को इस तरह से क्लोथ से कवर करना है। ओके, पढ़ते हैं, लिखा हुआ देखो, अब margin of 2.5 centimetre is to be given for folding it over the top and bottom of the frame. Find how much cloth is required for covering the lamp shade. तो अब आपसे पूछ रहे हैं कि भाई कितना क्लोथ हमें यहां पर चाहिए होगा लैम्प शेड को कवर करने के लिए। बस में आ रही है। तो अब आप देखो, ये जो क्लोथ है, समझ रहे हैं, जिस क्लोथ से हम इस लैम्प को कवर कर रहे हैं, ये जो क्लोथ है, ये क्लोथ भी तो सिलेंड्रिकल शेप में आ गया, आप देख रहे हो। क्लोथ को हमने इसके राउंड कर लिया तो आप देख रहे हैं सिलेंड्रिकल शेप में आ गया, राइट, फाइन। अब मैं क्लोथ को ड्रॉ कर रहा हूं, यहां पर देखो, ये पूरा क्लोथ है, ठीक है। इसके अंदर जो लैंप है, लैम्प शेड है, वो मैं नहीं बना रहा, ये पूरा क्लोथ है। हमने इस क्लोथ को लिया, लैम्प शेड के आसपास ऐसे रोल कर दिया, तो जो क्लोथ है वो भी तो इस सिलेंड्रिकल शेप में आ गया, राइट, समझ रहे हैं, फाइन। इस तरह से आ गया, जिसका रेडियस कितना है, इतना ही है जितना लैम्प शेड का रेडियस है, ठीक है, राइट, फाइन। सपोज हमने मान लिया इसका रेडियस कितना हो गया, 10 सेंटीमीटर, और इसकी हाइट कितनी हो गई, ठीक है। तो आप देखिएगा, जो लैम्प शेड की हाइट थी यहां से यहां तक, ठीक है, यहां से यहां तक, तो लैम्प शेड की हाइट हमें इतनी दे रखी है 30 सेंटीमीटर। पर जो कपड़ा जो अब सिलेंड्रिकल शेप में आ गया है, जो क्लोथ, डेकोरेटिव क्लोथ जो सिलेंड्रिकल शेप में आ गया है, उसकी हाइट कितनी हो जाएगी, राइट, उसकी हाइट हो जाएगी 30, 2.5, 2.5, that is 35 centimetre.
ओके, समझ रहे हैं क्या हम क्या निकाल रहे हैं कि हमने कितना क्लोथ यूज किया। तो हमने देखा जो हम क्लोथ जो रैप कर रहे थे वो भी किस शेप में आ गया है, राइट, सिलेंड्रिकल शेप में आ गया है। तो हमने देखा एक सिलेंड्रिकल शेप में आ गया है क्लोथ जिसकी हाइट 35 सेंटीमीटर, रेडियस आर है। अब हमसे पूछ रहे हैं कितना क्लोथ चाहिए, तो हम क्या निकाल लेंगे, इसका कर्व्ड SURFACE AREA। ठीक है, तो cloth required equals to 2 pi R H, है ना, कैपिटल आर और एच। कैपिटल आर मतलब ये 10 सेंटीमीटर इसका, इसका रेडियस भी वही है, और कैपिटल एच मतलब इसकी हाइट आ जाएगी। तो इतना क्लोथ हमें क्या होगा, रिक्वायर्ड होगा लैम्प शेड को कवर करने के लिए, क्योंकि हमसे लैम्प शेड का कुछ नहीं पूछ रहे, लैम्प शेड को कवर करने के लिए कितना क्लोथ चाहिए वो पूछ रहे हैं, राइट, फाइन। तो इस तरह से हम निकाल सकते हैं, वैल्यूज रख देंगे आप, 22/7, रेडियस हो जाएगा 10, हाइट हो जाएगी 35। ठीक है, यूनिट सारी सेंटीमीटर में है ही सही, तो यूनिट की कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं है। क्या समझ पाए क्या? ठीक है, तो हमसे क्या बोला था, ये लैम्प शेड है, इसको क्लोथ से कवर करना है, ऊपर और नीचे मार्जिन छोड़ना है, राइट। तो हमने इसी का फायदा उठाया, हमने सोचा कि अगर मार्जिन छोड़ रहे हैं तो ये जो क्लोथ है वो क्लोथ भी क्या हो रहा है, एक सिलेंड्रिकल शेप में आ गया है। डॉटेड लाइन से बता देता हूँ, है ना, डॉटेड लाइन मतलब एक तरह से कपड़े को रिप्रेजेंट कर रहा है ये, ठीक है, क्लोथ को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो ये क्लोथ है, तो ये क्लोथ सिलेंड्रिकल शेप में था, राइट सर्कुलर सिलेंडर। तो कितना कपड़ा चाहिए उसके लिए क्या निकालना है, कर्व्ड SURFACE AREA, क्योंकि ऊपर और नीचे खाली है, हमें सिर्फ क्या करना है, राउंड राउंड में कपड़ा यूज करना है, ठीक है। तो उसके लिए क्या निकाल लो, इसका कर्व्ड SURFACE AREA। मैंने रफली आपको समझाया, अब आप इसको सिस्टमैटिकली करेंगे, ठीक है। पॉज करके पूरा क्वेश्चन करो, उसके बाद बात करते हैं। चलिए, आई होप आपने कर लिया होगा, ठीक है। इसके साथ जो भी HOMEWORK आता है वो आपको करना है। तो नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चंस के साथ। तब तक प्रैक्टिस करते रहें, पढ़ते रहें और सबसे इंपॉर्टेंट अपना ध्यान रखें। बाय।